जय हिंद दोस्तों, जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी में जो आपकी नॉन टीचिंग पोस्ट की वैकेंसी आई हुई है तीन सौ अट्ठासी पदों पर, इसके जो ऑनलाइन फॉर्म है वो शुरू हो चुके हैं। इस वीडियो में आपको step by step complete online form है वो फिलअप करने का प्रोसेस दिखाऊंगा, कैसे अपना ऑनलाइन फॉर्म आपको फिलअप करना है बिना किसी गलती के। इसके लिए है जो ऑल इंडिया कैंडिडेट है वो अप्लाई कर सकते हैं, मेल और फीमेल दोनों कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। इस वीडियो में आपको रजिस्ट्रेशन से लेकर प्रिंट तक का कंप्लीट प्रोसेस दिखाऊंगा, कैसे अपना ऑनलाइन फॉर्म आपको फिलअप करना है। सिर्फ आपसे रिक्वेस्ट, आप वीडियो को अंत तक जरूर देखते रहें, वीडियो को स्किप मत करें बिल्कुल भी, क्योंकि इसमें कुछ ऐसे पॉइंट दिए गए हैं जिनको जानना आपके लिए बहुत ज़रूरी है, इसलिए आप वीडियो को अंत तक जरूर देखते रहें। ये एक गवर्नमेंट जॉब है जो ministry of education government of India की ओर में जो अंडर में आती है, जो यूनिवर्सिटी है, ये आपकी गवर्नमेंट जॉब की वैकेंसी है। अब मैं आपको अप्लाई ऑनलाइन करके दिखा देता हूँ। देखिए, जैसे कि जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी में आपकी वैकेंसी है, नॉन टीचिंग की पोस्ट है, तीन सौ अट्ठासी वैकेंसी दी गई है। सैलरी आपको पोस्ट वाइज सैलरी दी जाएगी। जॉब लोकेशन आपकी न्यू दिल्ली में रहेगी। दस मार्च दो हज़ार तेईस इसकी लास्ट डेट और रखी गई है। ऑनलाइन तरीके से आपने अप्लाई करना, जिसका मैं आपको कंप्लीट प्रोसेस दिखाऊंगा। और देखिए, इसमें जो एप्लीकेशन फ़ीस है, अगर आप ग्रुप ए की पोस्ट के लिए अप्लाई करते हैं, जनरल, E W S, O B C के लिए पंद्रह सौ रुपये फीस है, एस सी एस टी और वुमेन कैंडिडेट की एक हज़ार रुपये फीस है, पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट की कोई फीस नहीं है। अगर आप बी और सी पोस्ट के लिए अप्लाई करते हैं तो ग्रुप बी और सी के लिए यू आर की और E W S, O B C की एक हज़ार रुपये फीस है, एस सी एस टी और वुमेन कैंडिडेट की छः सौ रुपये फीस है। फीस आपको जो है ऑनलाइन ही पे करनी है। ऑनलाइन फॉर्म अठारह फरवरी से ऑनलाइन फॉर्म शुरू हुए हैं। दस मार्च दो हज़ार तेईस इसकी लास्ट डेट रखी गई। एग्जाम डेट अभी मेंशन नहीं की गई, लेकिन जल्द जल्द इसका एग्जाम होने वाला है। इसमें अनेक प्रकार की पोस्ट आपको दी गई है। इस वीडियो में आपको जो है जो है जो जूनियर जूनियर असिस्टेंट की पोस्ट है, इसके लिए अप्लाई करके दिखाऊंगा। इसमें टोटल जो है एक सौ छः वैकेंसी दी गई है। ग्रुप सी की वैकेंसी लेवल टू की, इसके लिए simple tenth class plus two pass candidate apply कर सकते हैं। अठारह से चालीस साल एज है। अब मैं आपको अप्लाई ऑनलाइन करके दिखा देता हूँ। देखिए, एन टी ए के द्वारा ये फॉर्म फिलअप होंगे, तो ये एन टी ए की ऑफिशियल वेबसाइट है, इसका डायरेक्ट लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से आप डायरेक्ट अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ से न्यू रजिस्ट्रेशन के लिए यहाँ पर आपको क्लिक करना है। जैसे इस पर आप क्लिक करेंगे, यहाँ पर कुछ टर्म्स दी गई ना, आप अच्छे से रीड कर लेना है। यहाँ पर आपकी एप्लीकेशन फ़ीस वो बताई गई है, जो आपकी एप्लीकेशन फ़ीस लगेगी। उसके बाद यहाँ पर आप नीचे आएंगे, यहाँ पर टर्म्स को एक्सेप्ट करेंगे। उसके बाद क्लिक here to proceed पर आप क्लिक करेंगे तो आपका फॉर्म स्टार्ट हो जाएगा। उसके बाद पर्सनल डिटेल आपको डालनी है, जैसे कि अपना नाम, जो भी टेंथ क्लास की मार्कशीट में वही डिटेल आपको डालनी है। उसके बाद अपने फादर का नाम, उसके बाद अपनी मदर का नाम, उसके बाद यहाँ पर अपनी डेट ओवर डाल देंगे। जो भी टेंथ क्लास की मार्कशीट में है वही डेट ओवर यहाँ पर आपको जो है वो फिलअप करनी है। उसके बाद अपना जेंडर जो भी है, मेल फीमेल दोनों कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। आइडेंटिफिकेशन यहाँ पर आप जो भी अपनी आईडी देना चाहते हैं यहाँ पर अपनी अकॉर्डिंग आप डाल सकते हैं। यहाँ पर जो PAN card, passport, voter ID, ration card, ये आपकी ड्राइविंग लाइसेंस, जैसे मैंने ड्राइविंग लाइसेंस यहाँ पर डाल दिया है तो अपना ड्राइविंग लाइसेंस का नंबर यहाँ पर आपको डालना है। उसके बाद अपना प्रेजेंट जो एड्रेस आपका, यहाँ पर और एड्रेस आपको डालना है। उसके बाद यहाँ पर अपना लोकेलिटी डाल देंगे। उसके बाद कंट्री इंडिया, उसके बाद अपनी स्टेट डाल देंगे, जिस भी स्टेट से आप बिलोंग करते हैं, ऑल इंडिया कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद अपना डिस्ट्रिक्ट डाल देंगे। उसके बाद अपना पिन कोड नंबर, उसके बाद अपनी ईमेल आईडी, ईमेल आईडी को आप दोबारा से कंफर्म करेंगे। उसके बाद अपना मोबाइल नंबर डालना है, मोबाइल नंबर को आप दोबारा से कंफर्म करेंगे। अगर आपका प्रेजेंट और परमानेंट एड्रेस सेम है तो सिर्फ यहाँ पर चेक बॉक्स पर क्लिक करेंगे तो आपका एड्रेस यहाँ पर ऑटोमेटिक फिलअप हो जाएगा। उसके बाद आपको एक पासवर्ड यहाँ पर क्रिएट कर लेना है, पासवर्ड को आप दोबारा से कंफर्म करेंगे। सिक्योरिटी क्वेश्चन यहाँ पर आप डाल देंगे <clears throat> फ्यूचर के लिए। यहाँ पर जैसे मैंने स्कूल डाल दिया है तो इसका आंसर यहाँ पर आपको डाल देना है। उसके बाद ये सिक्योरिटी जो कोड दिया गया है यहाँ पर डालेंगे और सबमिट पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद अपनी सभी डिटेल आपको जो है इसमें वेरीफाई करनी है, जैसे कि अपना नाम यहाँ पर, उसके बाद father name, mother name, date of birth, gender, address, उसके बाद मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी, इन सभी को आप अच्छे से वेरीफाई कर लेंगे क्योंकि इससे भी डिटेल आपकी यहाँ पर ऊपर दी गई है। उसके बाद यहाँ पर I agree पर क्लिक करेंगे, सबमिट एंड ओटीपी आपको क्लिक करना है। इस ओटीपी के ऑप्शन पर यस पर आप क्लिक करेंगे तो जो भी आपने मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी दी है उस पर आपके पास एक ओटीपी सेंड किया गया है। देखिए मेरे पास ओटीपी आ चुका है, ओटीपी डालेंगे। उसके बाद सबमिट एप्लीकेशन फॉर्म पर आपको क्लिक करना है। देखिए जैसे ही आप सबमिट करेंगे उसके बाद आपका रजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पर ये एप्लीकेशन नंबर आ चुका है आपका। उसके बाद यहाँ पर आप नीचे आएंगे, यहाँ पर कंप्लीट एप्लीकेशन फॉर्म पर आप क्लिक करेंगे तो आपका जो प्रोसेस है स्टार्ट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आप पर्सनल डिटेल पर आप क्लिक करेंगे। जैसे ही पर्सनल डिटेल पर आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपकी पर्सनल डिटेल आपको दिखा देगा। उसके बाद नेशनलिटी यहाँ पर इंडिया डाल देंगे आप दोबारा से। उसके बाद अपनी दोबारा से स्टेट डालनी है अपनी, जो भी आपकी स्टेट है। उसके बाद अपनी कैटेगरी डाल देंगे, जो भी आपकी कैटेगरी, जैसे मैंने ऐसे डाल दिया पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट है तो यहाँ पर यस नो अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। माइनॉरिटी से हैं तो यहाँ पर यस नो अपने कोर्स अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। सिविंग यहाँ पर जो भी है अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर नोट अवेलेबल कर सकते हैं। एम्प्लॉय हैं तो यहाँ पर यस नो अपने अकॉर्डिंग भी कर सकते हैं। मैरिड अनमेरिड जो भी अपने अकॉर्डिंग आप डाल देंगे। उसके बाद ये सिक्योरिटी पिन दिया गया है यहाँ पर डालेंगे, सेव एस नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। देखिए उसके बाद जैसे ही आप सेव एस नेक्स्ट करते हैं पर्सनल पर्सनल डिटेल आपकी सेव हो चुकी है। उसके बाद यहाँ से आपके पास आधार कार्ड है तो यहाँ पर यस नो कर सकते हैं, सबमिट करेंगे, ओके पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आप नीचे आएंगे। उसके बाद यहाँ पर किस पोस्ट के लिए आपने अप्लाई करना, जैसे मैंने जूनियर असिस्टेंट की पोस्ट के लिए अप्लाई करना है तो यहाँ पर दी गई है अपनी कोडिंग यहाँ पर आप डाल देंगे। इसके लिए ग्रेजुएशन हो क्वालिफिकेशन मांगी गई है, प्लस टू नहीं है तो। इसके बाद यहाँ पर एग्जाम सेंटर आप डाल देंगे, जो भी एग्जाम सेंटर लेना चाहते हैं, जैसे कि दिल्ली डाल दिया पहले मैंने, दिल्ली में यहाँ पर Delhi new Delhi exam centre रहेगा। उसके बाद सेकंड एग्जाम सेंटर जो भी लेना चाहते हैं अपने अकॉर्डिंग, जैसे कि पंचकुला भी एग्जाम सेंटर Mohali Panchkula second exam centre डाल दिया मैंने। तो ऑल इंडिया में एग्जाम सेंटर रखे गए, तो आप यहाँ पर अपने अकॉर्डिंग कहीं पर भी आप एग्जाम सेंटर दे सकते हैं, तो अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर आप डाल देंगे। उसके बाद यहाँ से एम्प्लॉय हैं, वर्कर कर रहे हैं तो यहाँ पर अपने अकॉर्डिंग आप डाल सकते हैं। उसके बाद जो आपकी टाइपिंग स्पीड होगी स्टेनोग्राफर की, यहाँ पर उसकी डिटेल आप डाल देंगे।
जैसे कि स्टेनोग्राफर के लिए, और यहाँ पर आपकी जो इंग्लिश में स्पीड हो यहाँ पर आपको डालनी है। उसके बाद यहाँ पर आपको सिक्योरिटी पिन डालना और सेव एस नेक्स्ट के प्रोसेस पर आपको क्लिक करना है। देखिए उसके बाद जैसे ही आप सेव एस नेक्स्ट करते हैं उसके बाद यहाँ से आप किसी भी पोस्ट के लिए ऐसे अप्लाई करना है आपको। अगर आपके पास टाइपिंग स्पीड नहीं है तो वहाँ पर आप इसे वहाँ पर आप ब्लैंक भी छोड़ सकते हैं। उसके बाद यहाँ से अपनी टेंथ क्लास की क्वालिफिकेशन आप डाल देंगे, किसी ने आपने टेंथ क्लास जो है पास की है। उसके बाद नेम ऑफ the examination यहाँ पर आप डाल देंगे, जैसे कि टेंथ क्लास पास डालने के बाद यहाँ से किसी आपने की हो यहाँ पर डालना है। डालने के बाद यहाँ से आप नीचे आएंगे, उसके बाद यहाँ से name of examination tenth class, उसके बाद यहाँ से बोर्ड, किस बोर्ड से आपने टेंथ क्लास पास की यहाँ पर आप अपने अकॉर्डिंग आप डाल देंगे। तो ऑल इंडिया में एग्जाम एग्जाम के बोर्ड यहाँ पर दिए गए हैं। उसके बाद रिजल्ट मोड यहाँ पर आप सिलेक्ट कर लेंगे, जो भी आपका है, जैसे परसेंटेज जीपीजी जो भी है तो अपने अकॉर्डिंग यहाँ पर आप डाल देंगे। उसके बाद आप नीचे आएंगे, देखिए थोड़ा आपको वेट कर लेना है, प्रोसेसिंग हो थोड़ी डाउन है तो आप थोड़ा प्रोसेस, उसके बाद total marks of time marks यहाँ पर डालेंगे आप। उसके बाद परसेंटेज यहाँ पर काउंट हो जाएगी। उसके बाद रोल नंबर डाल देंगे। अगर आपने बारहवीं क्लास है यहाँ पर इंस्टीट्यूट और नेम एड्रेस यहाँ पर डाल देना है। बारहवीं क्लास पास कर रखी तो डाल देंगे, नहीं तो आप इसे ब्लैंक छोड़ सकते हैं, ग्रेजुएशन डिटेल डाल सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आप नीचे आएंगे, यहाँ पर सेव एस नेक्स्ट पर क्लिक करना आपको। देखिए उसके बाद जैसे ही आप सेव एस नेक्स्ट करते हैं उसके बाद यहाँ से एडिशनल यहाँ पर आपकी डिटेल आपको दिखा देता है, जैसे कि टेंथ क्लास मैंने एमटीएस की पोस्ट के लिए अप्लाई किया है। उसके बाद यहाँ पर आपको एक कोड डालना है, सेव एस नेक्स्ट के ऑप्शन पर यस पर क्लिक करना है। तो उसके बाद यहाँ पर आपको जो है एडिशनल कोई भी यहाँ पर डिटेल आप डाल सकते हैं। उसके बाद यहाँ से आप डिपार्टमेंटल हैं, यहाँ पर यस नो अपने अकॉर्डिंग करेंगे। उसके बाद ये सिक्योरिटी पिन यहाँ पर डालना है, सेव एस नेक्स्ट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद देखिए जैसे ही आप सेव एस नेक्स्ट करते हैं उसके बाद आपको डॉक्यूमेंट है वो अपलोड करने हैं। यहाँ पर टेंथ अपना फोटो अपलोड करना, दस से दो सौ के बी साइज है। उसके बाद सिग्नेचर अपलोड करेंगे, चार से तीस के बी का साइज है। यहाँ पर दोनों दोनों डॉक्यूमेंट आपको पहले अपलोड करने हैं। देखिए जैसे ही आप डॉक्यूमेंट है वो अपलोड कर देंगे तो उसके बाद यहाँ पर आपको जो ये सिक्योरिटी पिन डालना है और सेव एस नेक्स्ट के दोबारा ऑप्शन पर क्लिक करना है आपको। देखिए उसके बाद जैसे ही आप सेव एस नेक्स्ट कर देते हैं उसके बाद आपके फाइनल प्रीव्यू आपको दिखाता है आपके फॉर्म का, जैसे आपका नाम, date of birth, gender, father name, mother name, उसके बाद आपकी कैटेगरी, उसके बाद एग्जाम सेंटर पोस्ट यहाँ पर दिखा देगा, जैसे कि एमटीएस पोस्ट या यहाँ पर आपके एग्जाम सेंटर आपको दिखा देगा। उसके बाद जैसे कि मैंने टेंथ क्लास पर ये जो फॉर्म है वो फिलअप किया है, यहाँ पर देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आप नीचे आएंगे, उसके बाद यहाँ पर आपकी जो डिटेल आपको दिखा देगा, एमटीएस की पोस्ट के लिए आपने अप्लाई किया है। उसके बाद यहाँ पर आपका एड्रेस आपको दिखा देगा, फोटो, सिग्नेचर, इन सभी डिटेल को आप अच्छे से वेरीफाई कर लेंगे, क्योंकि इसके बाद आपको ये एडिट नहीं कर पाएंगे, इसलिए सभी डिटेल को अच्छे से वेरीफाई कर लेना है। उसके बाद I agree पर क्लिक करेंगे, फाइनल सबमिशन ऑफ एप्लीकेशन पर आप क्लिक करेंगे। जैसे इस पर आप क्लिक करेंगे यस के ऑप्शन पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको जो है पहले अपनी ईमेल आईडी हो वेरीफाई करनी है और इसमें जो टोटल फीस है वो छः सौ रुपये फीस लगेगी। यहाँ से आप वेरीफाई पर क्लिक करेंगे तो अपनी ईमेल आईडी आपको वेरीफाई करनी है। आपकी जो ईमेल आईडी है उस पर एक ओटीपी आएगा, ये पहले इसको ओटीपी डालना है और सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक करना है आपको।
देखिए जैसे ही सबमिट करेंगे तो आपकी ईमेल आईडी पर ओटीपी डाल दिया गया है। ओटीपी यहाँ पर डालना है और सेव वेरीफाई के ऑप्शन पर क्लिक करना आपको। डाल के वेरीफाई करते हैं, आपकी ईमेल आईडी वेरीफाई हो चुकी है। उसके बाद क्लिक है टू गो होम पेज पर क्लिक करेंगे तो उसके बाद अपनी फ़ीस आपको पे करनी है। यहाँ पर देखिए पे एग्जामिनेशन फ़ीस छः सौ रुपये इसमें एग्जामिनेशन फ़ीस वो लगेगी। यहाँ पर ऑनलाइन आप क्लिक करेंगे, प्रोसीड टू पेमेंट के ऑप्शन पर ओके पर आप क्लिक करेंगे तो इसमें जो आपकी फ़ीस हो यहाँ पर आपको दिखा देता है। यहाँ पर अपने अकॉर्डिंग आप डाल देंगे, प्रोसीड टू पेमेंट के ऑप्शन पर क्लिक करना है। तो उसके बाद जैसे चाहे वैसे अपनी फ़ीस यहाँ पर आप पे कर सकते हैं। नेट बैंकिंग, क्रेडिट कार्ड, जिससे भी आप यूपीआई से भी कर सकते हैं। यहाँ पर जैसे चाहे वैसे अपनी फ़ीस पे कर सकती है। यहाँ पर सिर्फ आपको फ़ीस पे करनी है, जिस भी अकॉर्डिंग आप अपने अकॉर्डिंग जो भी करेंगे उसके अकॉर्डिंग। उसके बाद आपको यहाँ पर प्रिंट आउट आपको निकालना है सिर्फ।